पुरानी पैंशन योजना की प्रलंबित मांग को ततकाल लागुकंडे की प्रमुक मांग को लेकर यवतमान से लेके दीगरश शहर में मंगलवार को वाइक रली और बेमियादी अंशन के माध्यम से उदासींता दिखा रही सरकार के खिलाफ रोश वैक्त किया गया इस दोरान सरकारी शिक्षय और शिक्षकेतर करमचारी समनवे समीती महराश्र राज दीगरत तहसील शाकत सहित अन्य करमचारी संगटनों के पदादिकारियों सहित करमचारियों ने इस आंदोलन में बड़ी संग्या में हिस्सा लिया इस मौके पर विभिन संगटनों के पदादिकारियों ने एनपियस रद्यकर्णी और पुरानी पैंशन योजना को लागू करने की मांग को धोराया तैसिल कारियार सहित पंचाय समिती के प्रागण में जारी बेमियादी अंशन में एकच मिशन जूनी पैंशन के नारे लगाए गए इस आंदोलन में निकली बाइक रली में भारी संग्या में करमचारियों ने हिस्सा लेकर अपना रोश प्रदशन किया सब्सक्राइब करने लोकार ना पेंशन आहे असे बांदव सुद्धा या वंदला पाठीम बादी लेला है तैंचे में धन्नेवाद व्यक्त करतो दोनार पाचपूर्वी जे टप्य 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 ग्रेंडर आले ले अशाड़ा आहे त्याना पेंशन सरकार ना पहले हो म प्रकार ची पेंशन नाई त्यांचा कुटूमबाचा निर्वाहा कसा चालनार हा महत्वाचा प्रस्ण आहे त्या सर्व 32 33 लोकान ना नाय देनाचा काम आमी वेभूद संबाच माध्य बादू करता हो या पूर्वी हा संप पुकार ने पूर्वी आमी समन्वाई समीती च वर्तिने महाराष्ट्र शासना कडे आमी या पूर्वी वेड़ो वेडी निवेदन केले निदर्शन केले काला फिती लाउन आमी आंदोलने केली परन्तु सरकारला जाग याला तयार नहीं आए आप अशा परिस्तिति मदे आज आम चे सर्व सरकारी कर्मचारी शिक्षक श सहित राज जिभर में पुरानी पैंशन योजना को लेकर जगा जगाओं पर सरकार की नीतियों का पुर्जोर विरोज जारी है अब देखना होगा कि क्या करमचारियों के इस रोश प्रदर्शन से सरकार करमचारियों की मांगों को पूरा करती है या फिर सरकार का अडियल रवया यूही बरकरार रहता है इन बीसियन न्यूस के लिए दीगरस से जुपेर खान की रिपोर्ट